नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं जो भी हमारे BA 1st year के यानी कि BA 1st semester के छात्र हैं, जिनको आने वाले दिनों में परीक्षा देनी है सोशोलॉजी की 2022 और 23 के सेशन की, उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंतर्गत जिन भी छात्रों की परीक्षा समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी की होने वाली है, उनको इस वीडियो से आइडिया लगेगा कि परीक्षा में यानी कि समाजशास्त्र का जो आपका पेपर होगा उसमें जो क्वेश्चन है कहाँ से आएंगे, किस प्रकार के पूछे जाएंगे, इस सब के बारे में अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देख लेते हैं तो गारंटी के साथ कहता हूँ आपको सिर्फ और सिर्फ इस एक वीडियो से 25 से 30 नंबर गारंटी के साथ कंफर्म हो जाएंगे। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको हम बताते हैं। देखिए क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, आप क्वेश्चन बैंक खरीदेंगे, बुक देखेंगे, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, लेकिन आपकी परीक्षा में कौन-कौन से क्वेश्चन आने के चांस है वो मैं आपको तरीका बताऊंगा कि कौन से आपको पढ़ के जाना है। ठीक है, देखिए कोई भी चीज़ हो, अगर आप सिलेबस, अगर आपको टॉपिक के बारे में नॉलेज रहेगा कि हाँ इस टॉपिक से रिलेटेड आएंगे क्वेश्चन, ये सिलेबस है हमारा, इस सिलेबस से यहाँ यहाँ से प्रश्न आएंगे, तो आपको वही सिलेबस के हिसाब से अगर आप क्वेश्चन पढ़ेंगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो मैं आपको टॉपिक और सिलेबस बताऊंगा। देखिए मुख्य तो टॉपिक है आज का, सिलेबस हम किसी और दिन डिस्कस कर लेंगे, लेकिन इसी जो महत्वपूर्ण टॉपिक हमने रखे हैं सिर्फ और सिर्फ अगर आप तैयार कर लेंगे तो 30 नंबर कहीं नहीं जाने वाले आपके। तो हम बढ़ते हैं वीडियो की ओर। यहाँ पर हमने अपने अनुसार, मैंने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से पिछले कई सालों में क्वेश्चन पेपर को मैंने एक्सपीरियंस किया, उसको उठा के देखा है, उसके हिसाब से मैंने महत्वपूर्ण टॉपिक सेलेक्ट किए हैं और इस बार भी यही सारे प्रश्न आने वाले हैं आपकी परीक्षा में, ध्यान दीजिएगा। पहला जो मैंने टॉपिक रखा है कि समाजशास्त्र से आपका क्या आशा है या आप समाजशास्त्र से क्या समझते हैं, तो इसके बारे में आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आएगा ही आएगा। या हो सकता है प्रश्न कि समाजशास्त्र का अर्थ बताइए, या आप क्या समझते हैं, या फिर आपका क्या आशा है, इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है। लेकिन दोस्तों दोनों का जो कई तरीके के जो क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं, इनका जो आंसर है वो एक ही होगा, यानी कि समाजशास्त्र से क्या समझते हैं इसकी परिभाषा, ठीक है, वही आपको देना है। ये प्रश्न आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, बहुत ही जर्नली और कॉमन सा क्वेश्चन है और आपकी परीक्षा में गारंटी के साथ आपकी परीक्षा में ये प्रश्न पूछा ही पूछा जाएगा। ठीक है, पहला हो गया। दूसरा है कि समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र अथवा इतिहास अथवा राजनीति शास्त्र अथवा मानव शास्त्र के संबंध को स्पष्ट कीजिए। यहाँ पर अगर क्वेश्चन बनाया जाए तो कई प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, यानी कि कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि समाज तथा अर्थशास्त्र में संबंध बताइए, समाजशास्त्र तथा इतिहास में संबंध बताइए, लेकिन मैंने एक ही में इसको, एक ही टॉपिक में इसको मैंने मर्ज कर दिया है। ओके, तो यहाँ पर आप लोगों को पढ़, ये पढ़ना है कि समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र के क्या, इससे क्या आप समझते हैं, इन दोनों के बीच क्या संबंध है, ठीक है। समाजशास्त्र और इतिहास जो होता है उस, इन दोनों के बीच क्या आ, मतलब कि संबंध है, एक दूसरे से किस प्रकार ये बदले हैं, डिफरेंट हैं, समाजशास्त्र के क्या है, किस क्या चीज़ होती है, इतिहास में क्या होता है, ठीक है, वो पढ़ना है। मानव शास्त्र तथा समाजशास्त्र में इसमें आपको अंतर बताना है या फिर संबंध, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि संबंध बताइए या फिर अंतर बताइए। इसी तरह आपका राजनीति शास्त्र का भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो पूरे के पूरे अगर आप ये तैयार कर लेंगे तो इनमें से दो तीन प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसने वाले, अगर आप ये पूरा का पूरा क्वेश्चन तैयार कर लेंगे, ठीक है, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र, इतिहास, समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, मानव शास्त्र, तो गारंटी के साथ कहता हूँ आपके दस नंबर कहीं नहीं जाने वाले। दस नंबर का प्रश्न आएगा यहीं से, ओके। कोई आपको नहीं बताएगा, बहुत ही सीक्रेट ट्रिक और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ, ओके। अगला आपका आ जाता है टॉपिक जो है वो कि समाजशास्त्र का उद्भव अथा अथवा आविर्भाव, यानी कि समाजशास्त्र जो है उसका जो विकास है कैसे हुआ, उसके विकास के क्रम को स्पष्ट कीजिए, कब से समाजशास्त्र की शुरुआत हुई, समाजशास्त्र किसे कहते हैं और इसका आविर्भाव कब से माना जाता है, यानी कि प्रारंभ कब से माना जाता है, ठीक है, उसके बारे में लिख-, लिखना है। तो कुल मिला के इसकी बेसिक हिस्ट्री के बारे में लिखना है, समाजशास्त्र के इतिहास के बारे में, ठीक है, समाजशास्त्र के इतिहास के बारे में, यानी कि इसका जैसे कि आपकी फैमिली है, ठीक है, तो आपकी फैमिली का इतिहास बताइए, ठीक है, यानी कि शुरू से लेकर आपके पीढ़ी दर पीढ़ी तक, वो वाली बात हो गई, ठीक है। तो उसी तरह सेम क्वेश्चन में भी आपको वही प्रक्रिया अपनानी है, वही चीज़ पढ़ना है, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है, ठीक है। समाजशास्त्र की परिभाषा और विशेषताएं, तो बहुत ही जनरली क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए, समाजशास्त्र सॉरी समाजशास्त्र नहीं, यहाँ पर समाज की बात हो गई, पढ़ने में थोड़ा आ, मिस्टेक हो गई। समाज की परिभाषा कि समाज क्या है, ठीक है, और विशेषताएं, समाज की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, समाज की प्रमुख प्रवृत्तियां क्या हैं, ऐसा भी प्रश्न बन सकता है। तो ये भी जनरली और कॉमन प्रश्न है जो कि आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा, ठीक है, समाज की परिभाषा, ओके। अगला है समुदाय की परिभाषा अथवा विशेषताएं, या फिर विशेषताएं भी पूछा जा सकता है कि समुदाय की विशेषताएं बताइए। तो ये भी जनरली और बहुत ही कॉमन टॉपिक है जो कि आपको पढ़ना है। संस्था की परिभाषा और कार्य अथवा महत्व बताइए, ठीक है, संस्था से जुड़े भी क्वेश्चन आएंगे। और अगला जो आपका महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है समिति की परिभाषा या फिर समिति के कार्य बताइए, या फिर इसका महत्व बताइए, या फिर परिभाषा दीजिए, ऐसा भी बन सकता है। तो आपकी जो जर्नली है समाजशास्त्र का उद्भव, समाज की परिभाषा, समुदाय की परिभाषा या फिर विशेषता या फिर महत्व या फिर कार्य, संस्था की परिभाषा, कार्य प्रारंभ कैसे, यानी कुल मिला के संस्था के हिस्ट्री पूरा ए टू जेड पढ़ लेना है, समुदाय के बारे में आपको पढ़ लेना है, समाज के बारे में पढ़ लेना है और समिति के बारे में पढ़ लेना है। गारंटी मैं ले रहा हूँ आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता, क्योंकि आपके 30 नंबर, कम से कम 30 नंबर के प्रश्न जो मैं आपको महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ यहीं से पूछे जाएंगे, 100% श्योर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आपको पढ़ना किस प्रकार है मैं आपको बता दूं, क्योंकि अभी तो आप सभी की जो मतलब कि जो भी यूनिवर्सिटी के आप हो, सभी यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट है जहां पर परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं रिटर्न में, ठीक है। तो अभी मैं आपको बता दूं एक सीक्रेट तरीका, अभी तो आपकी यूनिवर्सिटी की जो बुक होंगी शायद आपके पास सीरीज नहीं आई है ना क्वेश्चन बैंक आई है अभी मार्केट में, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इन सभी क्वेश्चन आप लोग तुरंत नोट डाउन कर लीजिए अपने उत्तर पुस्तिक उसमें जो आपके पास नोटबुक हो। उसके बाद इसका जो प्रश्न का जो क्वेश्चन डालिए गूगल पे, उसका जैसे कि आप डालेंगे समाजशास्त्र से आप क्या, आपका क्या आशा है या फिर समाजशास्त्र की परिभाषा, जैसे आप लोग ये प्रश्न डालेंगे गूगल पे आपके सामने उत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो उत्तर आप लोग पढ़ लीजिए या फिर लिख लीजिए, ठीक है। इसी तरह आप लोग समाजशास्त्र का अर्थ, इसमें संबंध के बारे में पढ़ लीजिएगा, इसी तरह आविर्भाव कब हुआ, समाज की परिभाषा, विशेषताएं, समुदाय, ये आप लोग पढ़ लीजिए अभी से, ठीक है। तो होगा ये, अगर आपको अभी से आप पढ़े रहेंगे तो जब आपकी सीरीज आएगी तो सीरीज आप खरीद लीजिएगा, सीरीज में आपको यही सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग दोबारा से सीरीज में पढ़ेंगे तो आपको रिपीट हो जाएगा, यानी कि एक बार तो आप अभी से पढ़े रहेंगे और एक बार जब आप क्वेश्चन बैंक या सीरीज खरीदेंगे तब आप पढ़ेंगे तो आपको डबल यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा, यानी कि आपको ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, रिमाइंड करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो आप लोग अभी से तैयारी करने में जुट जाइए और हम आपके साथ पूरी तरह सपोर्ट में हैं। और बाकी के जो इससे जुड़े जो अलग-अलग टॉपिक के क्वेश्चन हैं, देखिए सबसे ज़्यादा यहीं से प्रश्न आएंगे, ये नहीं टॉपिकों में से और भी क्वेश्चन आएंगे, लेकिन वो कुछ कुछ आएंगे, यानी कि उसमें से आने के भी चांस है, नहीं भी आने के चांस है, लेकिन जो मैं आपको बताया उनमें से आएंगे ही आएंगे 100% गारंटी के साथ ही, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर करिए, कमेंट में आप लोग बताइए कि आपको इसमें क्या सही लगा, क्या मैं गलत बोला हूँ, सही बोला हूँ, या फिर मैंने जो तरीका बताया सही या फिर गलत है, ज़रूर कमेंट करें। और हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी नए सब्जेक्ट के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।